नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका। आज का हमारा विषय है उत्तरमुखी घर में मुख्य द्वार की स्थिति। लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्न होते हैं कि गुरुजी हमें तो दक्षिण मुखी मिल रहा है, दक्षिण मुखी तो अच्छा नहीं होता है, उत्तर मुखी घर मिल रहा है वो बहुत प्रसन्न है कि मुझे नॉर्थ फेस घर मिल गया है या फिर पूर्व मुखी मिल गया है, लोग बहुत प्रसन्न हो जाते हैं, कहते हैं हमें तो सब कुछ मिल गया, भगवान कुबेर की दिशा है, सूर्य की दिशा है। लेकिन क्या आप एक बात जानते हैं कि उत्तर मुखी घर आपके लिए शुभ है या अशुभ है? ये दोनों स्थितियां यहां हो सकती है। लोग दक्षिण मुखी घर लेने से बचते हैं कि दक्षिण मुखी घर शुभ नहीं होता, अशुभ होता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। वास्तु का रूल कहता है कि कोई भी दिशा, चारों में से कोई भी दिशा अशुभ नहीं है या कोई भी दिशा आपके लिए अति शुभ नहीं है, अर्थात सभी दिशाएं शुभ है या फिर सभी दिशाएं अशुभ है। ये निर्भर करता है कि आप जो घर का निर्माण कर रहे हैं वो वास्तु के कितने रूल को फॉलो करता है। जिसे जो रूल में सबसे पहले आता है, जैसे उत्तरमुखी घर है, आपका नॉर्थ फेस घर है, तो नॉर्थ फेस घर कब शुभ है? अब हम द्वार की स्थिति सबसे पहले लेंगे कि द्वार की स्थिति अपने ये उत्तर दिशा में गलत स्थान पर बना दिया तो आपका नॉर्थ फेस घर भी गलत हो जाएगा। यहाँ आपको शुभ परिणाम मिलने के विपरीत परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे, आपको शुभ परिणाम प्राप्त नहीं होंगे। तो हम आइए आज के अंक में एक एक करके बात करेंगे कि किस पग में आपको द्वार देना चाहिए कि आपको उत्तर मुखी घर में सर्वोत्तम स्थिति देखने को प्राप्त हो। तो देखिए, सबसे पहले करें आपका जो भी प्लॉट है, यदि प्लॉट स्क्वायर शेप या फिर स्क्वायर से मिलता जुलता एक अनुपातिक शेप हो समान अनुपात में, तो आपको करना क्या है कि केंद्र निरूपित कर सकते हैं, कर लें। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक को नौ भागों में और यहाँ से यहाँ तक को नौ भागों में, बिल्कुल बराबर बराबर भागों में, इस प्रकार से नौ भागों में इसे कंटिन्यू बांट देना है। यदि बांट देना है, अब आइए इसमें जैसे कि बांट दिया हमने तो ये वाला स्थान हो जाता है वन, हम यहाँ पर वन लिख देते हैं वन। ये क्या है, एन वन है आपका, ये एन टू है, ये एन थ्री है, ये फोर है, N five six seven eight nine क्यों नहीं, चूंकि यहाँ से ईशान शुरू होता है। ये ईशान का यदि हम टोटल काउंट करते हैं तो यहाँ तक आते हैं चौबीस, यहाँ पर आ जाएंगे पच्चीस, थोड़ा सा समय लगेगा, छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस और ये बत्तीस, बत्तीस पग एक से शुरू हुए बत्तीस में खत्म हो गए। अब देखिए हम शुरुआत करते हैं इस कॉर्नर से। इस कॉर्नर से अर्थात यहां पर से वायु कोण में यदि आपने एक में एन वन में यदि आपने यहां पर अपना मुख्य द्वार दे रखा है डोर इस पोजीशन पे, तो एक जान ले कि इस पोजीशन का जो स्थान होता है, यहाँ के जो इसके जो है प्रमुख होते हैं, ये स्थान रोग का है। एन वन स्थान क्या चीज का है, रोग का है।
तो एक तो यदि आपने यहाँ पर घर बना लिया तो सबसे पहली बात होती है कि आपको जो है लोगों से, जैसे घर के कोई आसपास के पड़ोसी हैं या फिर आपके समाज के लोग हैं, इनसे आपको वैमनस्यता होगी। मतलब आपकी सामंजस्य आपके पड़ोसियों के साथ या लोगों के साथ, कभी-कभी घर के सदस्यों के साथ भी आपकी सामंजस्य कोई नहीं बैठेंगे और उनसे किसी न किसी प्रकार के आपके झगड़े होते रहेंगे, लोगों से बैर होते रहेंगे, पड़ोसियों से बैर होते रहेंगे, लोगों से मतभेद होंगे, शत्रु भय भी उत्पन्न होगा, लोगों से भय, शत्रु भय, परेशानी उत्पन्न होगा, अनावश्यक डर का माहौल भी रहेगा। यदि घर में कोई महिला है तो महिलाओं को घर में रहने के मौके भी कम मिलते हैं। घर के यदि युवा पुत्र हैं, पुत्री हैं, तो ऐसे जातक जो है स्वतंत्र विचार के हो जाते हैं। आपके घर के लड़की लड़कियां स्वतंत्र विचार के हो जाएंगे, वो अपने माता पिता की बात को नहीं मानेंगे। यहाँ तक कि स्थिति कभी-कभी ये होती है कि ऐसे घर के लड़के लड़कियां अपने विवाह भी स्वयं के अनुसार कर लेते हैं, अर्थात वो अपने मन से अपना विवाह कर लेते हैं, इंटरकास्ट कर लेते हैं। इस प्रकार की चीज़ें देखने को आती है। महिला यदि घर में है, हो सकता है कि उन्हें घर से बाहर रहना पड़े, चाहे वर्क के लिए रहे, नौकरी के लिए, उन्हें भी बाहर रहना पड़ सकता है। हाँ, एक चीज़ में पॉजिटिव है, यदि आपको विदेश यात्रा दूर कहीं जाके रहने की इच्छा है तो ये घर आपको घर से दूर भी भेज देगा। ये द्वार, ये द्वार आपको घर से बाहर करेगा, घर से दूर बसाएगा, विदेश यात्रा भी कराएगा। ये एक पॉजिटिव चीज़ है। उसके अलावा ये बिल्कुल शुभ स्थिति नहीं होता है, तो आपको वन में घर मुख्य द्वार बनाने से बचना चाहिए। आइए अब आइए दूसरी पद की बात करते हैं। दूसरा पद कहाँ आता है? दूसरा पद के जो है मुख्य है, इसका स्थान है ये नाग। पहला था रोग, मैं यहाँ लिख देता हूँ रोग। दूसरा है नाग। दूसरा एन टू जो होता है वो नाग का स्थान है। ये स्थान भी वास्तु के रूल के अनुसार दूसरा स्थान भी बिल्कुल उचित नहीं है। यहाँ पर यदि आप डोर बना देते हैं घर के, तो आपके शत्रुओं की संख्या बढ़ने लगेगी। अनावश्यक रूप से बिना किसी कारण से आपको लोगों से बैर होंगे और आपके शत्रुओं की संख्या बढ़ने बढ़ने लगेगी। ये बैर सिर्फ लोगों से ही नहीं होंगे, ये आपके अपने घर के लोगों के साथ भी सामंजस्य खराब हो सकता है, आपसी मनमुटाव होता है, बैर की भावना हो जाती है। यहाँ तक कि समाज और आस पड़ोस के लोग आपसे बैर की भावना रखेंगे, आपसे ईर्ष्या करेंगे, चाहे ईर्ष्या आपके रहन सहन से करें, खान पान से करें, जिस भी चीज़ों से करें। अनुचित खर्च को बढ़ाता है ये, धन का अभाव करता है, नुकसान करता है। तो ये एक और दो यहाँ से बचना चाहिए। अब देखिए तीसरा स्थान एन थ्री है। एन थ्री की बात करें तो ये स्थान कहलाता है मुख। कहीं कहीं मुख्य या मुख, ये स्थान कहलाता है मुख। ये तीसरा स्थान है। तीसरा स्थान वास्तु के अनुसार मुख्य द्वार देने के लिए उत्तर दिशा में शुभ माना जाता है।
क्यों माना जाता है शुभ? सबसे पहले तो एक चीज़ देख लें, शुभ आप ऐसे घर में रहने वाले को शुभ स्थिति, हमेशा मंगल, कोई न कोई मंगल कार्य होते रहते हैं, कोई न कोई उपलक्ष्य होते रहते हैं, धन धान्य की कोई कमी नहीं होती, ऐसे जातक पुत्रवान भी होते हैं, व्यापार से लाभ भी होता है। तो आपको ये तीसरा स्थान, ये आपके लिए शुभ स्थिति है। आपको पहला और दूसरा स्थान में डोर नहीं देना चाहिए, आप तीसरे स्थान में डोर दे सकते हैं। उसके बाद आइए चौथा स्थान। चौथे स्थान में भी जो वास्तु के रूल कहते हैं, ये स्थान होता है भल्लाट का। भल्लाट, भल्लाट देव का स्थान है ये चौथा। इसकी मैं डिग्रियों की बात कर लूं तो चौथा स्थान के जो डिग्रियां होती है ये तीन सौ उनचास से तीन सौ साठ अर्थात जीरो डिग्री तक। अर्थात ये जो स्थान पोजीशन होता है आपको चार के बाद ये मध्य क्या होता है, मध्य नॉर्थ, अर्थात ये यहाँ पर आपको जीरो डिग्री है। मैं अभी डिग्रियों के विषय में भी आपको स्पष्ट कर दूंगा तो चीज़ें स्पष्ट हो जाएगी। ये हो गई आपकी नॉर्थ जीरो डिग्री। तो इससे ठीक पहले का जो स्थान होता है ये चौथे नंबर पे जो आता है, डिग्रियों के अनुसार मैं बांटने अभी बता दूंगा, पहले आप मैं सारी चीज़ों को मैं किस प्रकार से एडजस्ट होता है ये देख लीजिए। अब आइए पांचवा, नॉर्थ में एक पांचवा स्थान है, ये भी शुभ होता है। ये है स्थान को हम कहते हैं सोम। सोम, सोम का क्या है, ये समृद्धि का प्रतीक है। सोम जो है समृद्धि का प्रतीक। चलिए चौथे नंबर का लगता है मैंने नहीं बताया, चौथे नंबर के विषय में जान लें। ये भल्लाट, ये व्यवसाय में उन्नति, आपके नौकरी में उन्नति, लोगों को नए नए अवसर देता है। ये भगवान कुबेर का स्थान है, धन वृद्धि करने वाला होता है। इसलिए प्रयास आपका रहना चाहिए कि चौथे नंबर में हम अपने मुख्य द्वार को बना लें। पांचवा नंबर, पांचवा नंबर सोम का स्थान है, ये समृद्धि का प्रतीक है। ऐसे घर में रहने वाले धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, धन आगमन लगा रहता है, धन की समस्या नहीं होती है। तो एक तरह से देखें तो तीसरा, चौथा और पांचवा, मैं डिग्रियां बता दूंगा, तीसरा, चौथा और पांचवा जो है ये तीन स्थान आपके लिए सर्वोपरि है। ये तीन स्थान डोर देने के लिए। कभी-कभी स्थितियां क्या होती है कि डोर तो देना चाहते हैं, लोगों का घर क्या होता है कि मान लीजिए आगे पंद्रह फीट ही चौड़े निकलते हैं, ऐसी भी स्थिति होती है। या घर का कंस्ट्रक्शन कुछ ऐसा है कि हम हमारा प्रयास था तीन में देने का, अब संभव नहीं हो पा रहा है, या हम चार में देना चाहते थे, संभव नहीं हो पा रहा है। तो ऐसी कोई स्थिति नहीं है कि आपको एक में ही देना है। आपके गेट बड़े हो सकते हैं तो आप तीन, चार, पाँच तीनों स्थितियां में दे सकते हैं। आपको अगर लगता है कि चार फीट के गेट देने हैं तो चार पाँच दोनों में दे सकते हैं, तीन और चार दोनों में दे सकते हैं। इस प्रकार से भी द्वार को दे सकते हैं आपको एक अच्छी स्थिति और शुभ स्थिति प्राप्त करने के लिए।
अब आइए छठा स्थान पे आते हैं। छठा स्थान ये सर्प का स्थान है। सर्प, जैसे ही सर्प की बात आई तो आपको सतर्क हो गए होंगे। सर्प का स्थान डोर बनाने के लिए बिल्कुल उचित नहीं होता। एन सिक्स जो है वो आपके द्वार बनाने के लिए उचित नहीं है। ऐसे लोगों को समाज से बैर की भावना होते हैं, अनावश्यक झगड़े होते हैं लोगों के साथ में। ये बिल्कुल उचित स्थान नहीं है, यहाँ बचान बनाने से हमें बचना चाहिए। उसके बाद आइए एन सेवन, ये होती है अदिति। एन सेवन अदिति का स्थान है। ये स्थान भी वास्तु के अनुरूप जो है उचित नहीं माना गया है, हमें साथ में भी डोर बनाने से बचना चाहिए। इसमें क्या होता है कि आप जो वर्क कर रहे हैं, जिस भी क्षेत्र में वर्क कर रहे हैं, अनावश्यक रूप से आपको कार्यों में बाधा उत्पन्न होगा। चाहे आप व्यवसाय करें, नौकरी करें, कुछ भी करें, आपको लगेगा यदि ये मुख्य द्वार है आपका तो ये छः और सात, छः अनावश्यक झगड़े और बैर कराएगा, सातवां जो है कार्य में बाधा उत्पन्न करेगा, आपकी घर की महिलाओं के स्वास्थ्य पर भी इफेक्ट करेगा, अच्छा नहीं रहेगा। ऐसे घर के जो पुत्र पुत्रियां होती है वो स्वतंत्र विचार के भी होते हैं, वे घर के माता पिता की बात कम मानते हैं, ऐसी स्थिति भी देखने को प्राप्त होती है। अब देखिए इसमें एक चीज़ और आ जाता है, आठवां। आठवां जो अंतिम है ये द्वितीय का स्थान है। द्वितीय, ये द्वितीय का स्थान है आठवां। ये स्थान कुछ लोग कहते हैं यहाँ बनाया जा सकता है, कुछ लोग कहते हैं नहीं बनाना चाहिए। ये प्लस माइनस दोनों है। यदि परिस्थितियाँ कुछ ऐसी है कि डोर आप कहीं नहीं दे सके, यहीं पर देना है, तो इसमें दिया जा सकता है। इसका इसलिए है कि ऐसे जातक जो होते हैं रहने वाले काफ़ी व्यस्त रहते हैं, आपके वर्किंग क्षेत्र में आप काफ़ी उलझे हुए रहेंगे, व्यस्त रहेंगे। धन आएगा भी और धन जाएगा, दोनों स्थितियां उत्पन्न करता है। इसलिए लोगों को यहाँ से भी डोर बनाने से बचना चाहिए। लेकिन विशेष परिस्थिति में आप इस स्थान को, आठवां स्थान को अपना ये दे सकते हैं, बनाने के लिए यहाँ पर बनाया जा सकता है। तो देखिए उत्तर दिशा में आपके पास एक से लेकर आठ तक स्थान है, एन वन से लेकर एन एट तक। अब आइए हम डिग्रियों की बात करें। डिग्री की बात हम इसलिए कर रहे हैं कि हो सकता है कि आपका जो प्लॉट हो थोड़ा लंबा हो। जब ये स्क्वायर शेप में ये प्लॉट नहीं होता है तो ये जो वर्ग होते हैं एक दो तीन चार, ये एक से बत्तीस तक, ये प्रॉपर वे में सटीक नहीं होते हैं। इसके स्थान क्या होते हैं, परिवर्तित होने लगते हैं। यदि इस प्रकार की स्थितियां हो तो हमें आनी चाहिए कंपास की डिग्रियों पे। आपको करना क्या है, आपको इस प्रकार से अपने जो है जितना भी मान लीजिए लंबा प्लॉट हो सकता है आपका, कि ये जो आगे जो है हो सकता है तीस फीट हो और इधर में चौड़ाई साठ सत्तर फीट हो, ऐसी स्थिति में आपको केंद्र निकाल लेना है। बीच में आप केंद्र निकाल लें, इसे मार्क कर लें, जहां भी इस केंद्र जा रहा है इस केंद्र को निकाल लें। इस केंद्र से निकाल के अब डिग्रियों में विभक्त करना है। किस प्रकार से करना है, तो सबसे पहले डिग्रियां एक तो हो गई ये आपने यहाँ पर से इस प्रकार से ले लिया, ये हो गई नॉर्थ जीरो डिग्री। सबसे पहले आपने जो यहाँ से खींच लिया ये नॉर्थ जीरो डिग्री। एक चीज़ और ध्यान दें, जब आप डिग्रियों में बांटते हैं तो एक चीज़ आपको इसलिए ध्यान देने बता रहा हूँ कि हमने देखा है कि लोगों की जो घर होते हैं अक्सर ये 5-10 डिग्री, 25 डिग्री, 30 डिग्री तक वेरी करते हैं, लोगों को पता नहीं होता है। अर्थात जब आप वास्तु कंपास का यूज करेंगे तो पता चलेगा कि आपकी नॉर्थ यहाँ नहीं हो कि नॉर्थ यहाँ पर है या फिर नॉर्थ यहाँ पर है। तो ऐसे स्थितियाँ में डिग्रियाँ महत्वपूर्ण हो जाती है। विदाउट डिग्री के यदि आप मेजरमेंट करते हैं और डोर देते हैं तो वो गलत हो जाता है और लोग कहते हैं कि हमें वास्तु का सही से फल प्राप्त नहीं हो पा रहा है। तो हमें बचना चाहिए, हमें डिग्रियों का प्रयोग करना चाहिए, उससे ये एक्यूरेसी आती है। आइए हम बता दें, एक पद जो होता है वास्तु में टोटल बत्तीस पद है, कितने हैं? थर्टी टू। और एक पद जो होता है, एक पद कितना होता है? 11.25 डिग्री का। एक पद होता है 11.25 डिग्री के। एक से बत्तीस पद होते हैं तो टोटल कितनी डिग्रियां होती है? जीरो से हमने यहाँ से शुरू किया, एक राउंड घूम गए, टोटल होते हैं 360 डिग्री। 360 डिग्री में 32 पद और एक पद बराबर सवा ग्यारह डिग्री होता है। अब हम डिग्रियों के अनुसार चले लगभग, तो आप जब यहाँ से शुरू कीजिएगा एक नंबर वाले स्थान से, तो ये डिग्रियां आपकी आ जाएगी 315 डिग्री। 315 डिग्री से लेकर 315 से 326 तक एक होगा और 326 से लेकर तीन सौ सैंतीस तक दो होगा और तीन सौ सैंतीस से तीन सौ उनचास तक तीन होगा और तीन सौ उनचास से जीरो डिग्री तक चार होगा और उसके बाद जीरो से सवा ग्यारह तक पाँच होगा, उसके बाद साढ़े बाईस तक छः होगा, साढ़े बाईस से लेके साढ़े तैंतीस चौंतीस डिग्री तक सात होगा और चौंतीस डिग्री से लेके आप आ जाएंगे पैंतालीस डिग्री तक आठ होगा। तो इस प्रकार से ये सारी चीज़ें बांटी गई है डिग्रियों के अनुसार से। आप आयताकार हो डिग्रियों में बांटे या डिग्रियों में बांटने के लिए हम अगले अंक में अच्छे से आपको बता देंगे विस्तारित। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।